हेलो फ्रेंड्स, welcome back. दोस्तों, एक ट्रू ईवी लवर का ड्रीम होता है कि उसके पास अपना एक खुद का electric scooter हो, जिसे कि उसने खुद डिज़ाइन किया हो, डेवलप किया हो या फिर उसका ev conversion किया हो। और अगर मैं थोड़ा सा और स्पेसिफिक बोलूँ तो खुद का एक electric scooter हो जिसमें कि हम लोगों को हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ट्रेवल रेंज मिले, Performance मिले, यानी कि पावर मिले, स्पीड मिले और साथ ही में वो जो कन्वर्जन है वो भी हमारे पॉकेट फ्रेंडली हो, हमारे बजट में हो। हालांकि आज के टाइम पे काफ़ी सारे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मार्केट में अवेलेबल है डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज़ के, पर खुद के बने हुए इलेक्ट्रिक व्हीकल की यानी कि एक इलेक्ट्रिक कन्वर्जन की बात ही कुछ और होती है। और अगर मैं स्पेसिफिक स्कूटर के electric scooter में कन्वर्जन की बात करूं तो उसका जो मेजर बेनिफिट मुझे लगता है जो हम लोगों को मिलता है वो ये कि एक तो हम लोगों को कन्वर्जन के बाद जो राइड क्वालिटी है, हैंडलिंग है वो और कंफर्ट है वो हमको हमारे पुराने स्कूटर की मिलती है, जिसकी कि हम लोग को काफ़ी आदत है, हम लोग काफ़ी हैबिचुअल है। लेकिन जो फीचर्स होते हैं वो हम लोगों को पूरे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के मिल जाते हैं, यानी कि ये एक तरह से हमारे पुराने स्कूटर का इलेक्ट्रिक कन्वर्जन एक रिनोवेशन हो जाता है। और आज का वीडियो कुछ इसी पर बेस्ड है और आज की वीडियो की स्पेशलिटी ये है कि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को डिफरेंट टाइप की electric scooter conversion की मेथड्स बताने वाला हूं, जिसमें कि हम लोग अपने पुराने petrol scooter को electric scooter में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं कि कौन-कौन सी टेक्निक्स और मेथड्स अवेलेबल हैं जिसके थ्रू कि हम लोग एक पुराने स्कूटर को electric scooter में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि स्कूटर के ev conversion की जो सबसे कॉमन और सबसे पॉपुलर मेथड है वो है Hub motor के थ्रू कन्वर्जन। कि हम लोग हमारे पुराने स्कूटर में से इंजन असेंबली या फिर बोले तो पूरा का पूरा क्रैंककेस निकाल देते हैं और उसकी जगह पर एक नई स्विंग आर्म फिट कर देते हैं और उस स्विंग आर्म में हम लोग Hub motor लगा देते हैं और इसके अंदर नए सस्पेंशन ऐड कर देते हैं। क्योंकि दोस्तों Hub motor के थ्रू कन्वर्जन के ऊपर मैं पूरा पूरा एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, जिसमें कि मैंने बताया हुआ है कि Hub motor के थ्रू हम लोग कैसे अपने पुराने स्कूटर को electric scooter में कन्वर्ट कर सकते हैं। और साथ ही में मैं एक वीडियो भी बना चुका हूं कि Hub motor के थ्रू हम लोग electric scooter का कन्वर्जन करते हैं तो उसकी कॉस्ट कितनी आती है टेंटेटिव। तो अगर आप लोगों ने मेरे दोनों वीडियो को मिस किया हो तो उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, ताकि आप इन दोनों वीडियोस को देख पाएँ और उनके बारे में पूरे डिटेल में जानकारी हासिल कर पाएँ। तो अब बात करेंगे हमारी सेकेंड मेथड की, जो कि है मिड ड्राइव मोटर के थ्रू हमारे ओल्ड स्कूटर से ev conversion का।
मुझे ये मेथड काफ़ी अच्छी लगती है क्योंकि एक तो ये मेथड की स्पेशलिटी ये है कि हम लोग को इसमें Performance फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है, यानी कि हम लोग ड्राइव रेशियो को चेंज करके, ट्रांसमिशन रेशियो को चेंज करके हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से स्पीड और पावर को अचीव कर सकते हैं। साथ ही में ये मेथड जो है ये Hub motor के कंपेरिजन में थोड़ी सस्ती भी है और पॉकेट फ्रेंडली भी है। हालाँकि दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल ये नहीं दिखाने वाला हूँ कि कैसे हम लोग इस Hub motor के थ्रू यानी कि मिड ड्राइव मोटर के थ्रू हमारा electric scooter conversion कर सकते हैं, ना ही मैं इसकी कॉस्टिंग बताने वाला हूँ। पर आने वाले दिनों में मैं जरूर कोशिश करूँगा कि इसकी कॉस्टिंग भी बताऊँ और इसका प्रैक्टिकल वीडियो बनाकर आप लोगों को लाइव दिखाऊं कि कैसे हम लोग मिड ड्राइव मोटर के थ्रू हमारे पुराने स्कूटर को electric scooter में कन्वर्ट कर सकते हैं। पर आज हम लोग बात करेंगे थ्योरेटिकली। थ्योरेटिकली मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे मिड ड्राइव मोटर के थ्रू हम लोग पुराने स्कूटर को electric scooter में बना कन्वर्ट कर सकते हैं। मिड ड्राइव मोटर के थ्रू Scooter conversion की मेथड में जो इनिशियल डिसमेंटलिंग है वो सिमिलरली हमको उसी को फॉलो करना है प्रोसेस को, जैसा कि हम लोगों ने Hub motor के केस में की थी, यानी कि हम लोगों को इंजन असेंबली यानी कि पूरा का पूरा क्रैंक केस निकाल देना है। और अब इस क्रैंक केस को निकालने के बाद हम लोगों को अगेन स्विंग आर्म फिट कर देना है। अब हमारी स्विंग आर्म फिट हो गई है। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट्स आते हैं उसमें सबसे पहले आता है हमारे pedestal bearing, flange mounted pedestal bearing. अब हम लोगों को इस स्विंग आर्म पर एक प्लेट की हेल्प से इन दो पेडेस्टल बेयरिंग को फिट कर देना है। अब इसके बाद आता है एक सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट, वो है एक मशीन शाफ्ट। अब मशीन शाफ्ट जो है वो इस दोनों के दोनों पेडेस्टल बेयरिंग में फिट हो जाती है। अब इसके बाद इन मशीन शाफ्ट में यानी कि एक जो शाफ्ट है इसके अंदर जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आने वाली है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसके अंदर एक फ्लेंज आती है या फिर आप एक प्लेट ले भी, भी ले सकते हैं जो कि इस शाफ्ट में फिट होगी। आप चाहें तो इसकी वेल्डिंग भी करवा सकते हैं, मशीनिंग भी करवा सकते हैं। अब इस प्लेट का काम ये होगा कि इस प्लेट के साथ आपकी जो रिम है वो अटैच होगी, यानी कि हमारा व्हील इस प्लेट के साथ लगेगा और रिम के जो बोल्ट है वो इस प्लेट के साथ पूरी तरह से टाइट हो जाएंगे। यानी कि अब हमारा जो व्हील है वो माउंट हो चुका है हमारी शाफ्ट में। अब व्हील की बात हो गई, अब बात आती है कि हम लोगों को अपनी इस शाफ्ट को ड्राइव कैसे देना है। और यहाँ पर अब पिक्चर में आती है एक पुली, क्योंकि दोस्तों बेल्ट के केस में यानी कि ट्रांसमिशन ड्राइव की बात करूँ तो बेल्ट मेरा सबसे बेस्ट प्रिफरेबल ऑप्शन होता है, क्योंकि बेल्ट के केस में ये होता है कि एक तो इसके अंदर मिस अलाइनमेंट जो है वो एडजस्ट हो जाते हैं, आपको बहुत अच्छे अलाइनमेंट की जरूरत पड़ती नहीं है, तो ऐसे रेट्रोफिटिंग और ev conversion के काम के लिए बेस्ट मैं ज़्यादा प्रीफर करता हूँ। और इस वाले के लिए मैं अगेन पुली यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि वी बेल्ट यूज़ कर रहा हूँ, मैं डबल गुरु की पुली यूज़ कर ही रिकमेंड करूँगा। अब यहाँ पर आ गई ये पुली जो कि शाफ्ट में फिट हो जाएगी। आप इस शाफ्ट में चाहें तो पूरा पूरा कीवे बनवा सकते हैं, जिसमें कि आपके इन सभी चीज़ों में कीवे होगा तो वो फिट होती जाएंगी और ग्रब स्क्रू के थ्रू लॉक हो जाएंगे अपनी पोजीशन पर।
अब ये मेरी पुली आ गई है, इस शाफ्ट में फिट हो गई है, यानी कि अब मेरा ट्रांसमिशन ड्राइव भी इस शाफ्ट में लग गया है। अब बात आती है ब्रेक की। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोगों को जो यूज़ करना है वो यूज़ करना है डिस्क ब्रेक। और डिस्क ब्रेक जो है, मेरा जो मोटर की जो मैंने प्लेट यूज़ की थी उसके दूसरी तरफ लग जाएगी बोल्टिंग के थ्रू। हालांकि दोस्तों डिस्क ब्रेक के लिए आपके पास दो ऑप्शन होंगे, या तो आप मार्केट से डिस्क ब्रेक खरीद सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर पूरी पूरी डिस्क ब्रेक का सेट लेना पड़ेगा, जिसमें कि आपके डिस्क प्लेट भी आएगी, इसमें आपका हाइड्रोलिक सिस्टम भी आएगा। हाँ, ये थोड़ा सा महंगा जरूर पड़ सकता है आपको, लेकिन चूंकि ब्रेकिंग की बात है और ड्रम ब्रेक इस कंडीशन में हम लोग लगा नहीं सकते हैं, इसलिए आपको एक हाइड्रोलिक ब्रेक्स का पूरा पूरा सेट खरीद के इसको फिट करना रहेगा। अब ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट यानी कि पुली भी फिट हो गई है, हमारा व्हील भी फिट हो गया और हम लोगों ने डिस्क ब्रेक भी फिट कर लिया है। अब हम लोग बात करेंगे ड्राइव की, मेन ड्राइव की, यानी कि हमारी मोटर की। मोटर को कैसे फिट करना है और मोटर को फिट करने के लिए सबसे पहले बात करते हैं माउंटिंग प्लेट की। इसी स्विंग आर्म पर हम लोग एक माउंटिंग प्लेट लगा देते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, ये हमारी माउंटिंग प्लेट आ गई है। इस माउंटिंग प्लेट में हम लोग चार होल करके स्विंग आर्म पर फिट कर सकते हैं। आप चाहें तो चूंकि बेल्ट की बात हो रही है, बेल्ट को हम लोगों को टाइम टाइम पे थोड़ा सा टाइट करना पड़ सकता है, टाइट उसकी टेंशन को सेट करना पड़ सकता है, इसलिए आप चाहें तो प्लेट में स्लॉट काट सकते हैं, जिससे कि आप जब भी चाहें प्लेट को पीछे की या फिर आगे खसका सकते हैं आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो यहाँ पर आप स्लॉटिंग वाली प्लेट यूज़ कर सकते हैं। अब इस प्लेट के ऊपर हम लोगों को करना ही है कि हम लोगों को अपनी मोटर को माउंट कर देना है, और जब मोटर इसमें माउंट हो जाएगी तो हम लोगों को हमारी मोटर के शाफ्ट पर एक पुली फिट कर देना है। और अब ये जो पुली है ये हमारी जो व्हील के साथ पुली लगी है उसको ड्राइव देने का काम करेगी, और जब हम हमारी मोटर को रोटेट करेंगे तो हमारा व्हील रोटेट करेगा। तो ये हो गया हमारा पूरा पूरा एक तरह से ट्रांसमिशन और हमारा ड्राइव फिटमेंट। अब स्विंग आर्म पर ही हम लोग फिट कर सकते हैं हमारी बैटरी को, और साथ ही में इसी स्विंग आर्म पर अगर स्पेस मिलता है तो हम लोग कंट्रोलर को भी फिट कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों मेरा ऐसा मानना है कि इस वाले कन्वर्जन में जो हमारा बूट स्पेस है उससे हम लोगों को थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है, बूट स्पेस नहीं मिलेगा, लेकिन इतना स्पेस जरूर मिलेगा कि हमारा मोटर का फिटमेंट और ये सारी की सारी पूरी की पूरी चीज़ें इसमें एडजस्ट हो पाए।
ऊपर वाली मेथड आपको थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड लगती है क्योंकि उसमें मशीनिंग ज़्यादा, आपको एक शाफ्ट की मशीनिंग करनी है, फिर फ्लेंज या प्लेट माउंटिंग करनी है, उसके साथ आपके व्हील माउंट होंगे, फिर आपकी डिस्क ब्रेक्स माउंट होंगे। तो एक और मेथड है जिसको स्मार्टली यूज़ करके आप मिड ड्राइव मोटर के थ्रू अपने लिए
स्कूटर का कन्वर्जन कर सकते हैं। और इस वाली मेथड में आप लोगों को यूज़ करनी है Hub motor. दोस्तों सरप्राइज मत होइए, ये जो Hub motor होने वाली है ये ख़राब Hub motor आप यूज़ कर सकते हैं। और इस वाली Hub motor में बस आपको चाहिए कि रोटेशन फ्री होना चाहिए आपके व्हील का। अब इस Hub motor में स्मार्टली आप लोगों को ये करना है कि इसके साथ आपको खाली आपके पुली को फिट करना है, क्योंकि इसमें ब्रेक ऑलरेडी आप लोगों को मिल जाएंगे, तो ब्रेक आपको मिल गए, उसके लिए अलग से फिटमेंट नहीं बनाना है। और पुली को फिट करने के लिए आपको थोड़ी सी मशीनिंग करवानी पड़ेगी और मोटर की जो अपनी खुद की बोल्ट्स होते हैं उन बोल्ट्स को यूज़ करके आप यहाँ पर पुली फिट कर सकते हैं। हालांकि आप ये भी कर सकते हैं कि आप इस मोटर के Hub motor के एक्सेल पर भी पुली फिट कर सकते हैं, या मोटर की जो अपनी सरफेस है उसके ऊपर भी पुली फिट कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन आपके पास हैं और इस मेथड के थ्रू भी आप अपना ev conversion कर सकते हैं और इसमें पुरानी खराब हो चुकी Hub motor को भी यूटिलाइज कर सकते हैं। बस आपको दोनों में से फिटमेंट टेक्निक में से कोई भी एक बेस्ट फिटमेंट टेक्निक जो आपके लिए ईजी और सुटेबल हो, पुली फिटमेंट टेक्निक को आपको फॉलो करना है और आपका Scooter conversion इस वाली मेथड से भी हो जाए। सिस्टम को प्रॉपरली फिट करने के बाद हम लोगों को जो आउटर शीट मेटल की बॉडी होती है वो फिट कर देनी है बोल्ट से, जिसके बाद हमारी सीट भी लग जाएगी, यानी कि हमारा स्कूटर अब electric scooter में कन्वर्ट हो चुका है। अब बाकी के छोटे मोटी चीज़ें जो होती हैं, जैसे कि हम लोग एक डीसी टू डीसी कन्वर्टर लगाना पड़ेगा 48 वोल्ट या फिर 60 वोल्ट या फिर 72 वोल्ट को 12 वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए, जिससे कि हमारे स्कूटर की एग्जिस्टिंग लाइटिंग सिस्टम और बाकी सारे के सारे इलेक्ट्रिक गैजेट्स चालू हो जाएंगे, हमारे बैटरी निकल जाएगी, यानी कि जो लेड एसिड बैटरी वो स्कूटर से निकल जाएगी। इसके बाद आपको ब्रेक लीवर चेंज करने होंगे और यहाँ पर ई बाइक वाले ब्रेक लीवर लगाने होंगे, जिससे कि जब भी आप ब्रेक लगाएं आपकी मोटर का पावर कट ऑफ हो जाए। तो ये कुछ चेंजेस करके आप अपने स्कूटर को electric scooter में कन्वर्ट कर सकते हैं मिड ड्राइव मोटर के थ्रू। अब एक और नई दूसरे टाइप की टेक्निक के ऊपर बात करेंगे, हालांकि नई नहीं है, पुरानी है, पर काफ़ी कम लोगों ने इस टेक्निक को यूज़ किया है, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो आप जानते हैं अगली टेक्निक के बारे में स्कूटर के electric scooter में कन्वर्जन की। अगली टेक्निक है, इसकी सबसे मेजर प्लस पॉइंट ये है कि इससे हम लोग एक electric scooter तो बना ही सकते हैं, लेकिन इसके थ्रू हम लोग एक hybrid scooter भी बना सकते हैं, जिसमें कि हम लोग को petrol scooter और electric scooter दोनों का एडवांटेज मिले। हालांकि दोस्तों मैं hybrid scooter या फिर हाइब्रिड व्हीकल्स को इतना ज़्यादा पसंद नहीं करता हूँ, स्पेशली जब हम इसका लोकलाइज कन्वर्जन करते हैं, क्योंकि जब हम लोग पेट्रोल पावर से हमारी मोटर को चलाते हैं और बैटरी चार्ज करते हैं, और जो हमको करना ही पड़ेगा जब भी हम लोग पेट्रोल से चलाएंगे, क्योंकि हम मोटर तो रोटेट करेगी, तो उस कंडीशन में हमारे ओवरऑल व्हीकल की एफिशिएंसी काफ़ी कम हो जाती है। और इसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ और इसमें मैंने रियल फैक्ट्स बताए हैं कि क्यों हाइब्रिड ev conversion जो है वो बिल्कुल भी इकोनॉमिकल नहीं होता है, और इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ, इनकेस अगर आपने मिस किया हो तो।
पर हम अपने पुराने स्कूटर को electric scooter में कन्वर्ट करने के लिए जिस मेथड की बात करेंगे, उस मेथड के लिए हम लोग जो इस Hub motor का यूज़ करेंगे, वो Hub motor हमारी रेगुलर Hub motor नहीं होती है, बल्कि वो Hub motor होती है एक्सेल रिलीज Hub motor, या फिर हम लोग इसको बोल सकते हैं डिटेचेबल एक्सेल Hub motor. और इस Hub motor की स्पेशलिटी ये होती है कि इसके अंदर एक्सेल शाफ्ट नहीं होता है, बल्कि इसके अंदर एक होलो बुश होता है और इस बुश के अंदर जो हमारे व्हीकल का एक्सेल शाफ्ट होता है, फ्रंट व्हील का एक्सेल शाफ्ट, वो इस Hub motor के अंदर फिट हो जाता है। और यही वो स्पेशलिटी है जो कि इस मोटर को बनाती है कैपेबल कि हम लोग इस मोटर को अपने स्कूटर के फ्रंट व्हील में फिट कर सकते हैं। दूसरे शब्दों में बोलूँ तो इस मेथड में electric scooter conversion के लिए हम लोगों को हमारे रेयर व्हील में या फिर उसके ड्राइव मैकेनिज्म में किसी तरह की कोई छेड़छाड़ या फिर रेट्रोफिटिंग करने की जरूरत नहीं है, ना ही डिसमेंटलिंग करने की जरूरत है, बल्कि हमको जो भी करना है फ्रंट व्हील में करना है। में आपको करना ही है कि आपके स्कूटर के फ्रंट व्हील को निकाल देना है और फ्रंट व्हील की जगह पर आपको axle release hub motor fit कर देना है और यहाँ पर जो आपका ब्रेक हाउसिंग है वो इस एक्सेल रिलीज Hub motor के साथ फिट हो जाएगा। हालांकि इंडिया में आपको जो एक्सेल रिलीज Hub motor है वो डिस्क ब्रेक के साथ भी मिल जाएगा, तो आपको डिस्क ब्रेक के केस में मिलता है तो आपको बस यहाँ पर आपका हाइड्रोलिक सेट लगाना है, डिस्क हाइड्रोलिक ब्रेक का सेट लगाना है और आपका एक्सेल शाफ्ट फिट कर देना है और आपका electric scooter तैयार हो जाएगा। अब electric scooter आप बना लें या फिर आप hybrid scooter बना दें, ये आपके ऊपर डिपेंड डिपेंड करता है कि आप इस मोटर से किस टाइप का कन्वर्जन करते हैं। हालांकि दोस्तों एक चीज़ मैं बता दूं कि इस मेथड का जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि इस मोटर की जो इंडिया में अवेलेबिलिटी काफ़ी लिमिटेड है। कुछ एक दो ही मैन्युफैक्चरर है जो मेरे नॉलेज में वो जो कि इस टाइप की एक्सेल रिलीज Hub motor बनाते हैं और साथ ही में इन जो मोटर का पावर है जो आपको ये Hub motor मिलेंगे उसका पावर भी काफ़ी कम है। तो अगर आप लो स्पीड के लिए बनाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, 20-25 की स्पीड के लिए आपका electric scooter बन जाएगा। और अगर आप hybrid बना रहे हैं तो आप दोनों को एक साथ चला लीजिए, इंजन भी चला लीजिए और मोटर भी चला लीजिए चला लीजिए तो आपका काम हो जाएगा।
ये थी best in my knowledge technique जिसके थ्रू कि हम अपने स्कूटर को electric scooter में कन्वर्ट कर सकते हैं
या फिर hybrid scooter बना सकते हैं। हालांकि जैसा कि मैंने बताया था, यहाँ पर मैंने खाली आप लोगों को थ्योरेटिकल बताया है, Hub motor का मैं ऑलरेडी प्रैक्टिकल वीडियो बना चुका हूँ। बाकी चीज़ों के लिए अभी काफ़ी कुछ करना है, तो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको वीडियो बना के दिखाऊं कि कैसे मिड ड्राइव मोटर के थ्रू हम लोग कन्वर्जन कर सकते हैं और ये, ये भी कोशिश करूंगा कि आपकी कॉस्टिंग की पूरी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ ताकि आपको आइडिया हो और आप प्लान कर पाएँ अपने बजट का और ev conversion का इफेक्टिवली। तो दोस्तों थैंक यू वेरी मच मेरे इस वीडियो को देखने के लिए।